Hello friends, welcome back to our channel. आज का वीडियो स्पेशली KUK के एग्ज़ाम्स से रिलेटेड रहने वाला है। KUK के जो ऑनलाइन एग्ज़ाम्स जिन बच्चों ने दिए हैं, तो काफ़ी कुछ बच्चों ने जो लास्ट एग्ज़ाम हुआ था उसमें काफ़ी मिस्टेक्स की हैं। तो अब जो एग्ज़ाम्स आने वाले हैं उनके जो सेकंड थर्ड जो भी उनके एग्ज़ाम्स होंगे, तो ऐसी गलतियाँ ना हों उसके लिए स्पेशली ये वीडियो मैंने बनाया है, ताकि स्टूडेंट्स का कोई इसमें नुकसान ना हो बिना इन्फॉर्मेशन के। तो आज के वीडियो में यही इन्फॉर्मेशन आपको मैं देने वाला हूँ कि क्या-क्या आपको जो है प्रिकॉशंस लेनी है जब भी आप ऑनलाइन एग्ज़ाम में बैठेंगे या ऑनलाइन एग्ज़ाम देंगे, कैसे आंसर शीट को आपको फिलअप करना है, क्या-क्या उसमें मेंशन करना है और कैसे क्वेश्चन पेपर को अटेम्प्ट करना है या जो क्वेश्चन पेपर होगा उसको कैसे आपको ट्रीट करना है। तो ये सारी चीज़ें आज की इस वीडियो में मैं बताने वाला हूँ। तो अगर आप इस तरह की इन्फॉर्मेशन पाना चाहते हैं तो वीडियो को लास्ट तक ज़रूर देखें। साथ ही इस तरह का अगर कंटेंट पाना चाहते हैं Shiksha Jobs और गवर्नमेंट की योजनाओं से जुड़ा हुआ, तो चैनल को सब्सक्राइब कर लें, बेल आइकन को प्रेस कर लें ताकि इस तरह की कोई भी इंपॉर्टेंट इन्फॉर्मेशन आपसे मिस ना हो। तो ज़्यादा समय ना लेते हुए चलिए करते हैं वीडियो को शुरू। ये देखिए, सबसे पहले जो मिस्टेक की है स्टूडेंट्स ने वो ये है कि जो क्वेश्चन पेपर का जो कोड है, जो कि आपको आंसर शीट में भी फिल करना है कि पेपर कोड आपका क्या है, पेपर का जो सब्जेक्ट है उसका नाम और उसका कोड आपको आंसर शीट में फिलअप करना है। तो इसमें काफ़ी कुछ स्टूडेंट्स को कन्फ्यूजन रहा है। कुछ स्टूडेंट्स ने ये जो दिया हुआ है एक कोड की तरह से, इसको पेपर का कोड समझ लिया है, जबकि ये पेपर का कोड नहीं है। एक्चुअल जो पेपर का कोड है वो है ये। तो ये वाला जो कोड है जो कि थोड़े से बड़े डिजिट में आपको दिखाई देगा और क्वेश्चन पेपर के राइट टॉप कॉर्नर पे आपको ये नज़र आएगा। तो इस कोड को आपको फिल करना है। ये आपका जो है क्वेश्चन पेपर का कोड है। आंसर शीट में जहाँ पर भी पेपर का कोड आपसे मांगा गया है तो इस कोड को आपको फिल करना है। तो सबसे पहली मिस्टेक काफ़ी स्टूडेंट्स ने ये की है लास्ट एग्ज़ाम्स में कि उन्होंने इस कोड को ना भरते हुए ये जो गलत कोड था इसको उन्होंने वहाँ पे लिख दिया है। उसके बाद कुछ स्टूडेंट्स का जो है इसमें कन्फ्यूज़न थी कि जैसे कि एक तो KUK वालों ने कहा कि आपको 50% जो है क्वेश्चन पेपर को अटैम्प्ट करना है, 50% अगर आप अटैम्प्ट करेंगे तो आपका काम चल जाएगा या आपको पास कर दिया जाएगा या आपके मार्क्स है जो भी हाफ ऑफ that आपके कैलकुलेट कर लिए जाएंगे। तो इसमें आप देखेंगे कि क्वेश्चन पेपर जो बना हुआ है ये पहले के पैटर्न वाला क्वेश्चन पेपर है। जो पहले क्वेश्चन पेपर्स आते थे सेम क्वेश्चन पेपर यहाँ पे आपको मिलेगा जब भी आप डाउनलोड करेंगे। अगर आपका मॉर्निंग शिफ्ट में एग्ज़ाम है तो राइट टेन ए एम पे आपको क्वेश्चन पेपर अवेलेबल होगा KUK की वेबसाइट पर। अगर आपका इवनिंग में एग्ज़ाम है तो राइट टू पी एम पे आपका जो है क्वेश्चन पेपर अवेलेबल होगा। और क्वेश्चन पेपर को कैसे डाउनलोड करना है उसका वीडियो मैंने ऑलरेडी बनाया हुआ है। ईजिली आप उसको देखकर पहले से प्रिपेयर हो सकते हैं कि कैसे आप क्वेश्चन पेपर को डाउनलोड कर सकते हैं, क्योंकि अगर आपने गलत क्वेश्चन पेपर डाउनलोड कर लिया तो आपका जो है पूरा एग्ज़ाम ही जो है ख़राब हो जाएगा और आपको वहाँ पे कंसिडर नहीं किया जाएगा। तो इसमें देखिए, ये जो पुराने पैटर्न पे जो क्वेश्चन पेपर है, इसमें सबसे पहला नोट लिखा गया है कि beside question number one which is compulsory. इसका मतलब ये है कि क्वेश्चन नंबर वन कंपलसरी है, लेकिन KUK वालों ने जैसे कि कहा कि 50 परसेंट आपको जो है क्वेश्चन पेपर अटैम्प्ट करना है, तो उसको देखते हुए ऐसा कुछ यहाँ पे मैंडेटरी नहीं है कि क्वेश्चन नंबर वन आपके लिए कंपलसरी है। आप जो है ये जितने भी क्वेश्चंस यहाँ पे दिए गए हैं, जैसे कि टोटल यहाँ पे आपको नाइन क्वेश्चंस दिए गए हैं, तो नाइन क्वेश्चंस में से कोई भी फिफ्टी परसेंट आप यानी कि चार या पाँच क्वेश्चन आप यहाँ पे अटैम्प्ट कर सकते हैं। आप अगर फिफ्टी परसेंट से ज़्यादा अटैम्प्ट कर सकते हैं तो बहुत अच्छी बात है, नहीं तो मिनिमम एटलीस्ट जो है नाइन आउट ऑफ नाइन जो है फोर क्वेश्चंस आप कम से कम अटैम्प्ट कीजिए। फोर अगर करेंगे तो वो आपका अराउंड फोर्टी फाइव परसेंट के करीब यहाँ पे हो जाएगा। तो इसमें आपको एक और है कि कुछ स्टूडेंट्स कह रहे हैं कि दो क्वेश्चंस आप जो है शॉर्ट आंसर टाइप कीजिए और दो क्वेश्चंस आप लॉन्ग आंसर टाइप। ये वो ऐसा इसलिए कहा जा रहा है क्योंकि अगर आप शॉर्ट आंसर टाइप क्वेश्चंस करेंगे तो उसमें आपका टाइम कम लगने वाला है, जिसकी वजह से आप एग्ज़ाम्स को टाइमली जो है वो आंसर कर पाएंगे या टाइमली एग्ज़ाम को आप जो है कंप्लीट कर पाएंगे। क्योंकि इसमें जो थ्री आवर्स का जो टाइम ड्यूरेशन दिया हुआ है उसमें आपको वन एंड हाफ आवर दिया है आपको एग्ज़ाम को अटैम्प्ट करने का, और वन एंड हाफ आवर आपको दिया है कि उसको पीडीएफ में कन्वर्ट करके और जहाँ पर भी आपको भेजना, जो भी ईमेल एड्रेस आपको दिया जाता है तो उस ईमेल एड्रेस पर, पर आपको भेजना है। इसमें भी आपको कम से कम जो है एक घंटे का जो है टाइम ज़रूर निकाल के चलना चाहिए, क्योंकि जब आप पीडीएफ में कन्वर्ट करने जाते हो अपनी आंसर शीट को पीडीएफ में कन्वर्ट करोगे, फिर उसको ईमेल के माध्यम से आप सेंड करोगे, तो उसमें टाइम कई बार ज़्यादा लग जाता है। इंटरनेट स्लो होने की वजह से आपकी ईमेल काफ़ी टाइम तक जो है नहीं जाती, जिसकी का खामियाजा आपको भुगतना पड़ सकता है। क्योंकि एक जो उन्होंने टाइम डिसाइड किया है कि पाँच बजे के बाद अगर आपकी ईमेल वहाँ पे जाएगी तो उसको कंसिडर नहीं किया जाएगा फॉर इवनिंग एग्ज़ाम के लिए, और फॉर मॉर्निंग एग्ज़ाम के लिए अगर एक बजे के बाद जाएगी तो उसको कंसिडर नहीं किया जाएगा। तो इसलिए बेटर यही है कि आप कम से कम टू आवर्स, ज़्यादा से ज़्यादा टू आवर्स आप जो है एग्ज़ाम को अटैम्प्ट करने में आप यूज़ करें, और वन आवर का जो टाइम आप जो है क्वेश्चन आंसर शीट को अपनी पीडीएफ में कन्वर्ट करके उसको ईमेल जो भी करना है आपको वो सारी चीज़ें आप करें। और उसमें ध्यान रहे कि जो ईमेल एड्रेस दिया हुआ है आपके रोल नंबर पे वो एग्जैक्टली जो है वो आप लिखें। उसमें अगर डॉट है तो डॉट लगाएँ, अंडरस्कोर है तो अंडरस्कोर लगाएँ, क्योंकि अगर आप ईमेल गलत वहाँ पे मेंशन कर देते हैं तो एक टाइम पे आपको वो सेंट आइटम में शो कर देगा, लेकिन कुछ टाइम बाद है जो डिलीवरी वहाँ पे नहीं होगी उस ईमेल की, और आपके पास कुछ टाइम बाद हो सकता है कि अगले दिन आपके पास मैसेज आए कि ये नोट डिलीवर्ड था क्योंकि ईमेल एड्रेस इसमें गलत था। तो इन चीज़ों का आपको ख़ास ख्याल रखना है। अब हम बात कर लेते हैं आंसर शीट की, कि आंसर शीट में आपको किन किन चीज़ों का ध्यान रखना है ताकि आपकी जो है मिस्टेक्स कम से कम हों। ये देखिए, ये आपकी जो है आंसर शीट इसमें रहने वाली है। इसमें आपको क्या करना है कि आपका जो रोल नंबर है वो पहले से इसमें मेंशन करके रख लेना है, इन फिगर्स में और इन वर्ड्स में, दोनों जो है तरह से आप यहाँ पे मेंशन करके रख लीजिए एग्ज़ाम स्टार्ट होने से पहले। क्लास और सेमेस्टर आप भर सकते हैं पहले से। कोड ऑफ पेपर जो मैंने अभी आपको बताया, कोड ऑफ पेपर आपको क्वेश्चन पेपर मिलने के बाद ही आपको फिल करना होगा। सिग्नेचर आप पहले से करके रख सकते हैं, इससे आपका टाइम सेविंग होगा। उसके बाद नेम ऑफ द पेपर, ये भी आप जो है पहले से फिल करके रख सकते हैं, क्योंकि आपकी जो डेट शीट होती है उसमें दिया होता है कि आपका जो नेम ऑफ पेपर वो क्या रहने वाला है। नेम ऑफ स्टूडेंट ये आपको जो है पहले से फिल करके रख रख लेना चाहिए, और डेट ऑफ एग्ज़ाम। अब इसमें एक जो है फिल इन द ब्लैंक्स बचता है जिसमें total number of pages written by the candidate. ये आपको यहाँ पे टोटल नंबर्स यानी कि आउट ऑफ ट्वेंटी, ट्वेंटी पेज की आंसर बुक है, तो इसमें से कितने पेजेस को आपने फिल किया है। मान लो आपने अठारह पेज पर जो है अटेम्प्ट किए हैं या अठारह पेजेस जो है आंसर बुक की उस पर आपने लिखा है अपना एग्ज़ाम, तो आप यहाँ पे लिखेंगे अठारह। अगर आपने सोलह पे लिखा है तो आप यहाँ पे सोलह लिखेंगे। तो ये चीज़ें आपको ध्यान रखनी है आंसर बुक के, के फॉर्मेट में। दूसरा, इसमें साफ-साफ तौर पर लिखा गया है कि जो क्वेश्चंस हैं उनका आपको सीरियल वाइज अटेम्प्ट करना है, यानी कि ये नहीं कि पहले क्वेश्चंस नंबर वन कर दिया उसके बाद क्वेश्चन नंबर नाइन, जैसा कि हम आमतौर पर कर लेते थे पहले एग्जाम्स में, तो उसमें ऐसा इन ऑनलाइन एग्ज़ाम्स में अभी नहीं है। यहाँ पे स्ट्रिक्टली उन्होंने मेंशन किया हुआ है कि आपको जो है सीरियल वाइज ही क्वेश्चंस को अटेम्प्ट करना है। और इसके बाद जो है अगर मैं इसकी सेकंड पेज दिखाऊं आंसर बुक का, तो वो भी मैं आपको दिखा देता हूं कि उसमें आपको क्या करके रख लेना चाहिए पहले से। ये देखिए, ये सेकंड पेज है और इस तरह के टोटल ट्वेंटी पेजेस आपको मिलेंगे अपनी आंसर बुक में। तो इसमें आप जो है रोल नंबर पहले से फिल करके रख लीजिए। यहाँ पे कोड ऑफ पेपर आपको जो है बाद में ही फिल करना होगा और सभी पेजेस पे आपको इसमें जो है साइन करने होंगे। तो ये साइन भी आप जो है पहले से करके रख लीजिए, क्योंकि बाद में जब आप एग्ज़ाम में बैठते हो तो टाइम बहुत कम पड़ जाता है वहाँ पे, तो इससे आपका टाइम सेविंग होगा। ये ट्वेंटी पेजेस की जो आंसर शीट है उसके सारे पेजेस पे आप सिग्नेचर पहले से करके रख लीजिए, ये आपके लिए जो है बेटर इसमें रहने वाला है। दूसरा, आप क्वेश्चंस को जब भी अटैम्प्ट करते हैं या उनका जो आंसर लिखते हैं तो सीट को आपको जो है नीचे से ब्लैंक नहीं छोड़ना है। मान लो आपने यहाँ तक एक क्वेश्चंस का आंसर आपने कंप्लीट कर दिया ऊपर वाले हिस्से में, तो इस नीचे वाले हिस्से को आपको ब्लैंक नहीं छोड़ना है, ताकि जो आपका एग्जामिनर होगा तो उसको ऐसा ना लगे कि आपका जो एग्ज़ाम है वो यहीं पर ख़त्म हो जाता है या आपने आगे एग्ज़ाम अटैम्प्ट ही नहीं किया, तो उसको ऐसा नहीं लगना चाहिए। इसलिए इस आंसर शीट को आपको पूरा फिल करना है नीचे तक और उसके बाद सिग्नेचर करने हैं इसके ऊपर, ठीक है। तो ये सारी चीज़ें हैं क्वेश्चन पेपर को लेकर और आंसर बुक को लेकर। इसके अतिरिक्त और जो ज़रूरी इन्फॉर्मेशन वो है कि टाइम कम से कम आप जो है वन आवर इसमें मान के चलिए, क्योंकि वन आवर का टाइम आपको नॉर्मली लग जाता है आंसर शीट की पीडीएफ बनाने में, उसके बाद उसको मेल करने में। अगर आपकी ईमेल नहीं जा पा रही किसी वजह से तो लास्ट के अगर टेन टू फिफ्टीन मिनट्स भी आपके पास बचते हैं तो आप बेटर यही रहेगा कि आप कैफ़े पे जाइए और वहाँ से आप जो है उसको मेल को सेंड कर दीजिए, क्योंकि मोबाइल के माध्यम से कई बार मेल नहीं जा पाती, जिससे आपका क्वेश्चन वहाँ पे पेपर या आपका उसको जो है कंसिडर नहीं किया जाएगा। तो इन चीज़ों का आपको जो है ख़ास ख्याल रखना है। आपके जो भी आने वाले एग्ज़ाम्स होंगे तो उसमें आप प्रिपेयर कीजिए पहले से कि आपको क्या-क्या करना है, क्या-क्या नहीं करना है। तो ये सारी चीज़ें आपको अपने माइंड में रखनी है ताकि आप एग्ज़ाम्स अच्छे से दे सकें, अच्छे स्कोर्स आपको मिल सकें और अच्छे मार्क्स के साथ आप पास आउट हो सकें। तो आज की इस वीडियो का मोटिव यही था कि स्टूडेंट्स कम से कम मिस्टेक्स करें ताकि उनके आने वाले एग्ज़ाम्स अच्छे जाएं। अगर वीडियो पसंद आया है तो वीडियो को लाइक ज़रूर करें। साथ ही इस तरह की अपडेटेड इन्फॉर्मेशन पाना चाहते हैं तो चैनल पर बने रहें, चैनल को सब्सक्राइब कर लें, बेल आइकन को प्रेस कर लें ताकि इस तरह की कोई भी इंपॉर्टेंट इन्फॉर्मेशन आपसे मिस ना हो। तो आज की इस वीडियो में इतना ही। एक ऐसे ही नए वीडियो नए कंटेंट के साथ फिर मिलेंगे। तब तक के लिए बाय बाय। जय हिंद, जय भारत।